Hello everyone, welcome to only GS master class. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे करंट अफेयर वार्षिकी 2023, जिसमें हम जनवरी से लेकर दिसंबर 2023 तक के संपूर्ण करंट अफेयर को पढ़ेंगे। देखो फ्रेंड्स, ये जो सीरीज है आपके लिए स्पेशली चलाई जा रही है और प्रतिदिन इसमें आपको 25 से 50 प्रश्नों के लिए एक Booster dose अवेलेबल करवाया जाता है, जो कि आने वाली सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये आपका Booster dose नंबर थ्री है और हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 64 से। इसके पहले के जो प्रश्न हैं इसके लिए एक अलग से प्लेलिस्ट है जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जाकर आप देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, आपको ये भी बता दें कि पूरी वार्षिकी की पीडीएफ भी आपके लिए उपलब्ध करवा दी गई है आपकी सुविधा के अनुसार। अगर आप चाहें तो हमारी जो मास्टर पीडीएफ है जिसमें कुल मिला के 4000 से ज़्यादा प्रश्न हैं, ये पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। साथ ही साथ एक साठ पीडीएफ है जिसमें 1500 से ज़्यादा जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उनका कलेक्शन है। तो जो भी पीडीएफ आपके मुफीद रहे उसको आप ले सकते हैं। ये पीडीएफ पर्याप्त होगी आर ओ आर ओ के लिए, यूपी पीसीएस के लिए, या फिर पुलिस पुलिस भर्ती के लिए, या फिर बिहार शिक्षक भर्ती, कोई भी प्रतियोगी परीक्षा हो। शुरू करते हैं। हाल ही में किस मंत्रालय ने महिलाओं के लिए पानी, पानी के लिए महिलाएं अभियान को स्टार्ट किया है? तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा कि ये जो कंपैरिजन है महिलाओं के लिए पानी, पानी के लिए महिलाएं, यानी कि water for women and women for water, ये कंपैरिजन अमृत महोत्सव के अंतर्गत स्टार्ट किया गया है आवास व शहरी कार्य मंत्रालय के द्वारा, जिसके लिए 7 से 9 नवंबर 2023 तक जल दिवाली अभियान भी एक स्टार्ट किया गया था। अगला क्वेश्चन होगा, हाल ही में जातिगत आर्थिक सर्वेक्षण जारी करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि जातिगत आर्थिक सर्वेक्षण जारी करने वाला पहला राज्य बना है बिहार। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि बिहार जातिगत आर्थिक सर्वेक्षण जारी करने वाला पहला राज्य बना है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में दूसरे वर्ल्ड लोकल प्रोडक्शन फोरम का आयोजन किया गया था, कहाँ पर? नीदरलैंड में। किसके द्वारा? तो डब्ल्यू एच ओ के द्वारा। देखो फ्रेंड्स, ये दूसरा वर्ल्ड लोकल प्रोडक्शन फोरम था, यानी कि इसका पहला आयोजन भी हुआ होगा। तो पहला आयोजन जब हुआ था दोस्तों तो उस समय कोरोना चल रहा था, इसलिए इसका आयोजन वर्चुअल तरीके से डब्ल्यू एच ओ ने किया था। तो ये भी आपको ध्यान रखना होगा कि पहला वाला तो वर्चुअल हुआ था, दूसरा वाला जो हुआ था वो नीदरलैंड में किया गया था डब्ल्यू एच ओ के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2023 को जीत लिया है? तो दोस्तों सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2023 क्रिकेट का एक यहाँ पर चैंपियनशिप है और इसको जीता है पंजाब ने। पंजाब ने किसको हराया था? बड़ौदा टीम को। और ध्यान दीजिएगा कि 2023 में सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी का 16वां संस्करण आयोजित किया गया था कहाँ पर? तो पंजाब में, पंजाब के मोहाली के पीसीए स्टेडियम में, जिसमें प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट चुने गए थे पंजाब के अभिषेक शर्मा। पहली बार सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2006-7 में खेली गई थी।
ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य रहा? तो दोस्तों यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि जो सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल हैं तो इसका आयोजन कहाँ पर हुआ ये ध्यान दीजिएगा। इसका जो शुभंकर रहा ये भी आप ध्यान दीजिएगा, शुभंकर का नाम मोगा रहा। और ये भी याद रखिएगा कि इसका जो आयोजन था तो जो पदक तालिका बनी थी उसमें पहले स्थान पर तो महाराष्ट्र है, लेकिन दूसरे स्थान पर कौन है तो सर्विसेज, ठीक है। तो ये दोनों ही चीज़ें आपको बिल्कुल रटी हुई होनी चाहिए। सर्वश्रेष्ठ पुरुष एथलीट बने थे तैराक श्री हरि नटराज, जिम्नास्टिक में संयुक्ता सेन और प्रणति नायक। इसमें जो नए खेल जोड़े गए थे, आजकल फैशन में आ गया है कि करंट अफेयर जब भी पूछा जाता है किसी प्रतियोगी परीक्षा में तो उसमें जो नए खेल जुड़ते हैं उसके बारे में भी अक्सर पूछ लेते हैं लोग। तो देखो यहाँ पर इसके मार्शल आर्ट, रोल बॉल, इसके अलावा सेपक टकराव, ठीक है, कलारी पट्टू और पेन कैक सिलाट, साथ ही साथ मिनी गोल्फ। तो छह नए खेल, छह नए खेल जो हैं वो जोड़े गए हैं आपके सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में। तो ये जरूर याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। और इसके पहले जो छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल हुए थे कहाँ पर हुए थे? तो गुजरात में हुए थे। टॉप पर सर्विसेज था जो कि सैंतीसवें में आ गया था दूसरे स्थान पर। अगला क्वेश्चन होगा, हाल ही में राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस मनाया गया था। राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस ये मनाया गया था 9 नवंबर को। हाल ही में प्रलय नामक बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया था। तो जो प्रलय बैलिस्टिक मिसाइल है ये किस प्रकार की मिसाइल है दोस्तों? तो दोस्तों ये सतह से सतह तक मार करने वाली मिसाइल है, यानी कि ये ज़मीन से चलेगी और ज़मीन पे जाके गिरेगी। उड़ीसा के अब्दुल कलाम द्वीप से यह परीक्षण किया गया था। पहले इसका नाम व्हीलर द्वीप था। इसकी रेंज जो है वो 300 से 500 किलोमीटर है। अपने साथ 500 से 1000 किलोग्राम का पेलोड भी ले जाने में ये सक्षम है। अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये है कि क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 में कौन सा विश्वविद्यालय टॉप पर है? तो क्यूएस एशिया के बारे में बात हो रही है। क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 में टॉप पर है चीन का पेकिंग विश्वविद्यालय, दूसरे स्थान पर है हांगकांग, तीसरे स्थान पर है सिंगापुर विश्वविद्यालय। इसमें भारत की कुल 148 यूनिवर्सिटी शामिल हैं। इसमें टॉप 100 में मात्र 7 भारतीय यूनिवर्सिटीज हैं। तो ये भी याद रखिएगा कि QS Asia QS Asia university ranking में टॉप पर है पेकिंग यूनिवर्सिटी और टॉप 100 में भारत की 7 भारतीय यूनिवर्सिटियां भी शामिल हैं। हाल ही में चर्चा में रहा क्लेचियो ज्वालामुखी कहाँ पर स्थित है दोस्तों? तो ये जो हाल ही में क्लेचियो ज्वालामुखी जो कि रूस में स्थित है, इसमें विस्फोट हुआ था, तो इसलिए चर्चा में था। भारत और किस देश के बीच गेलेफू कोकराझार रेलवे लिंक परियोजना स्टार्ट की गई है? गेलेफू कोकराझार रेलवे लिंक परियोजना ये स्टार्ट हुई है भूटान में।
अंतर्राष्ट्रीय मुख्य न्यायाधीश सम्मेलन किस राज्य में आयोजित किया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय मुख्य न्यायाधीश सम्मेलन ये किया गया था आयोजित लखनऊ में, जो कि उत्तर प्रदेश की राजधानी है। मुख्य अतिथि कौन थे? मॉरिशस के उपराष्ट्रपति मेरी सिरिल एड्डी। अभी हाल ही में एक वकील सम्मेलन भी हुआ था, अंतर्राष्ट्रीय वकील सम्मेलन एडवोकेट समिट, तो इसका आयोजन नई दिल्ली में किया गया था, ये भी आप याद रखिएगा। दुनिया के पहले ह्यूमनॉइड रोबोट सीईओ का नाम क्या है? तो दोस्तों दुनिया के पहले ह्यूमनॉइड रोबोट सीईओ का नाम है मीका। आप देख रहे हैं ये दुनिया की पहली सीईओ बनी है। तो किस कंपनी की बनी है? डिक्टाडोर कंपनी ने इसे अपना सीईओ बनाया है। डिक्टाडोर ने ही इसे डेवलप किया है हैंसन रोबोटिक्स के माध्यम से। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट में मिट्टी कैफे का उद्घाटन किसने किया है? तो हमारे जो अ, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं डी वाई चंद्रचूड़ जी, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में मिट्टी कैफे का उद्घाटन किया है। दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं मिट्टी कैफे, यह कैफे पूर्ण रूप से दिव्यांग कर्मचारियों के द्वारा चलाया जाता है और कैफे के जो प्रबंधक हैं वो दृष्टिबाधित भी हैं। आई ए आर आई ने पराली जलाने से निपटने के लिए धान की कौन सी फसल विकसित की है? पराली जलाने की जो समस्या थी उसका निपटारा करने के लिए धान की एक नई फसल विकसित की गई है जिसका नाम है पूसा 2090, पूसा 2090। तो आई ए आर आई इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो दोस्तों आई ए आर आई का जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में है और इसका फुल फॉर्म क्या होगा? इंडियन एग्रीकल्चरल रिसर्च इंस्टीट्यूट, यानी कि भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान। और ये जो धान की फसल है पूसा 2090, ये 120 से 125 दिन में तैयार हो जाती है। शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस 2023 कब मनाया गया? राष्ट्रीय विज्ञान दिवस आपको पता ही है ये 28 फरवरी को होता है और विश्व विज्ञान दिवस होता है 10 नवंबर को, जिसकी थीम रही है 2023 में बिल्डिंग ट्रस्ट इन साइंस। राष्ट्रीय मानवाधिकार संस्थानों का 14वां अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ पर हुआ? तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा कि राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस जो कि माना जाता है 10 दिसंबर को मनाया जाता है, तो इसका जो 14वां अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ ये कोपेनहेगन में किया गया। इसकी थीम रही यातना और अन्य दुर्व्यवहार। तो ये जो दिवस होता है राष्ट्रीय मानवाधिकार संस्थानों का जो अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन होता है ये हर 3 साल में आयोजित किया जाता है। तो एनएचआरसी की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों एनएचआरसी की स्थापना रंगनाथ मिश्रा समिति की सिफारिश पर उन्नीस सौ तिरानवे एक्ट के अंतर्गत किया गया था। पहले अध्यक्ष भी वही थे रंगनाथ मिश्रा जी। वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो अरुण मिश्रा हैं। आगे बढ़ते हैं, हाल ही में ग्लोबल टीबी रिपोर्ट 2023 किस संस्थान ने जारी किया है? तो विश्व स्वास्थ्य संगठन ने हाल ही में ग्लोबल टीबी रिपोर्ट को जारी किया है और रिपोर्ट के मुताबिक वर्ष 2022 में विश्व भर में टीबी रोग के कारण अर्थव्यवस्था पर काफ़ी प्रभाव पड़ा है।
सबसे ज़्यादा टीबी के मामले इंडोनेशिया में देखने को मिले और चीन में, दूसरे स्थान पर चीन में, फिर फिलीपींस में। 2022 में विश्व में टीबी से सर्वाधिक 1.3 मिलियन लोगों की डेथ हो गई। भारत में 2.8 मिलियन टीबी के मामले दर्ज हुए, जिसमें मृत्यु दर रही है बारह फीसदी। तो ये काफ़ी ज़्यादा है, बारह फीसदी जो मृत्यु दर है ये काफ़ी ज़्यादा है। हाल ही में अर्थशास्त्र पुरस्कार 2023 भारत के किस स्टार्टअप को दिया गया? तो दोस्तों अर्थशास्त्र पुरस्कार भारत के जिस स्टार्टअप को मिला है उसका नाम है S for S technology. Britain के प्रिंस विलियम ने सिंगापुर में प्रतिष्ठित अर्थशास्त्र पुरस्कार के विजेताओं की घोषणा की है। इसमें कुल विजेता कितने हैं? तो पाँच हैं। यह पुरस्कार पर्यावरण संरक्षण एवं स्थानीय समुदायों की मदद करने के क्षेत्र में काम करने वाले संगठनों को प्रदान किया जाता है। ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पृथ्वी की सबसे बड़ी अम्लीय झील किस द्वीप पर स्थित है? तो जावा द्वीप इंडोनेशिया में। इसका नाम है कावा इजन। ये जो झील है दोस्तों, ये पृथ्वी की बड़ी ही रहस्यमय झील है, क्योंकि इसका जो पानी होता है उसका तापमान हर समय 200 डिग्री सेल्सियस रहता है। झील का जो रंग है ये नीले रंग का, ये नीले रंग की झील है जो कि बहुत ही रहस्यमयी लगती है और रात में फिरोजी पत्थर की तरह यह चमकती है। कावाह इजेन झील दुनिया की सबसे अधिक अम्लीय झील है और इसका पानी लगातार खौलता रहता है। इसके कारण झील के आसपास कोई भी रहता नहीं है। हाल ही में चर्चा में रही खिलाड़ी परनीत कौर का संबंध किस खेल से है? तो तीरंदाजी यानी कि आर्चरी से। एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप 2023 इसका आयोजन कहाँ पर हुआ था? तो थाईलैंड में हुआ था, थाईलैंड के बैंकॉक में, थाईलैंड की राजधानी है बैंकॉक। तो एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप 2023 में परनीत कौर ने ज्योति सुरेखा वेन्नम को हराकर गोल्ड मेडल जीता था। तो ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। मेडल टैली में पहले स्थान पर रहा था साउथ कोरिया और भारत दूसरे स्थान पर रहा था एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप की मेडल टैली में। आगे बढ़ते हैं, हाल ही में भारत और किस देश के बीच बोंगो सागर 23 अभ्यास का आयोजन किया गया? तो दोस्तों बोंगो सागर 23 अभ्यास का आयोजन किया गया बांग्लादेश में, ध्यान दीजिएगा। और 2023 में यह चौथा संस्करण है, यह एक नौसैनिक अभ्यास होता है। हाल ही में राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया गया 11 नवंबर को। शिक्षक दिवस कब होता है? पाँच, पाँच कब होता है बताओ? राष्ट्रीय शिक्षा दिवस ये मनाया गया हाल ही में 11 नवंबर को, ठीक है। तो इसकी थीम रही है एक सतत भविष्य के लिए अभिनय, अभिनव शिक्षा। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग जानते हैं कि हर साल 5 सितंबर को डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की जयंती को राष्ट्रीय शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है और 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो थोड़ा सा डिफरेंस है, लेकिन उसको आप याद रखिएगा।
आगे बढ़ते हैं, हाल ही में भारत की सबसे बड़ी शीत तेल उत्पादन सेवा किस राज्य में खोली जाएगी? भारत की सबसे बड़ी शीत तेल उत्पादन सेवा दोस्तों ये स्टार्ट होगी गुजरात में। भारत बोटेनिक्स भारत की सबसे बड़ी शीत तेल उत्पादन सेवा को स्टार्ट करेगा। शीत तेल का प्रयोग पेस्टिसाइड यानी कि कीटनाशक के रूप में किया जाता है। किस राज्य में सभी मतदाताओं को क्यूआर कोड वाली मतदाता पर्ची प्रदान की गई थी? तो जब मध्य प्रदेश में जो चुनाव हो रहे थे दोस्तों, उसमें सभी जो वोटर थे उनको जो पर्ची मिली थी तो उस पर क्यूआर कोड भी लगाया गया था। आप देख रहे हैं यहाँ पर, तो मध्य प्रदेश में पहली बार क्यूआर कोड वाली मतदाता पर्ची मतदाताओं को दी गई थी। बताइए कि विश्व निमोनिया दिवस कब मनाया जाता है? विश्व निमोनिया दिवस दोस्तों होता है प्रतिवर्ष 12 नवंबर को, और 2023 में इसकी थीम है हर सांस मायने रखती है, निमोनिया को ट्रैक में रोके। और आयन मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है केरल ने। सबरीमाला अय्यप्पा मंदिर में आने वाले दर्शनार्थियों के लिए ये ऐप लॉन्च किया गया है। इसे पेरियार वन्यजीव अभयारण्य के द्वारा बनाया गया है, जिसे जंगल में जब वो चलेंगे तो उनको इसमें हेल्प मिलेगी। हाल ही में किस राज्य ने अबुआ बीर दिसोम अभियान को स्टार्ट किया है? अबुआ बीर दिसोम अभियान ये दोस्तों स्टार्ट हुआ है झारखंड में। इसे झारखंड के मुख्यमंत्री जो हैं हेमंत सोरेन, उन्होंने स्टार्ट किया है। इसे वनों पर निर्भर आदिवासियों और अन्य लोगों को वन अधिकार अधिनियम 2006 के तहत वनाधिकार भत्ता देने के लिए स्टार्ट किया गया है। 15 लाख आदिवासियों को 6 से 8 महीने में इस योजना से जोड़ने का लक्ष्य रखा गया है। हाल ही में ग्रैमी अवार्ड 2024 के बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक परफॉर्मेंस श्रेणी के किस गीत को नामांकित किया गया? तो ग्रैमी अवार्ड 2024 के बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक परफॉर्मेंस श्रेणी के ये जो गीत चुना गया है वो है अबेंडेंस इन मिलेट्स। तो जो फ्रेंड्स आप जानते ही हैं कि ग्रैमी अवार्ड म्यूजिक के क्षेत्र में दिया जाता है। यह गाना पीएम मोदी, फाल्गुनी शाह और गौरव शाह ने लिखा है abundance in millets. Grammy award के इतिहास में पहली बार हुआ है जब किसी राजनेता को ग्रैमी नॉमिनेशन में जगह मिली है। और इस गीत में मिलेट्स फूड यानी कि बाजरे की जो खेती होती है उसके महत्व को दर्शाया गया है। पहली बार जो ग्रैमी अवार्ड मिला था दोस्तों ये उन्नीस सौ उनसठ में दिया गया था। और पहले भारतीय कौन थे जिनको ग्रैमी अवार्ड मिला? तो पहले व्यक्ति थे पंडित रविशंकर उन्नीस सौ अड़सठ में, और पहली भारतीय महिला थी तन्वी शाह 2010 में। 2023 में पैंसठवें ग्रैमी अवार्ड किसको मिला था? रिकी केज को मिला था। तीसरी बार इन्होंने जीता था अवार्ड। और जो एल्बम था इनका रिकी केज का, उसका नाम था डिवाइन टाइड्स।
तो दोस्तों बाकी जो प्रश्न होंगे वो अगले भाग में होंगे। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सेशन पसंद आया होगा। ये दोनों ही चैनल आपके हैं, only GS master class for GS और स्टडी विद ज्ञान प्रकाश, ये आपका मुख्य चैनल है। साथ साथ हमारी जो वेबसाइट है स्टडी विद ज्ञान प्रकाश, यहाँ पर भी आपको सारी पीडीएफ और स्टडी मटेरियल देखने को मिल जाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much. Like और शेयर जरूर कीजिएगा। और दोस्तों ये जो करंट अफेयर आपको मिलता है इसकी टाइमिंग कब रखी जाए, सुबह या शाम, कमेंट जरूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।